नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। 19 जनवरी 1990 में जिस तरीके से कश्मीर में कश्मीरी पंडितों के ऊपर अत्याचार हुआ, उनका नरसंहार हुआ, तो 32 साल बाद किसी ने ये नहीं सोचा था कि ये कहानी दुनिया के सामने आएगी एक फिल्म के रूप में और डायरेक्टर विवेक रंजन अग्निहोत्री इस फिल्म का डायरेक्शन करेंगे। अब जैसे ये फिल्म लोगों के सामने आई तो पहले तो लोगों ने इस फिल्म को उतना सराहा नहीं, लेकिन धीरे-धीरे जब इसकी कहानी आई सामने और जिस तरीके से अभिनय रहा तो लोग, लोग इसको सराह रहे हैं और जिस, अ, देखा जा रहा है कि ये मूवी अब धीरे-धीरे ब्लॉकबस्टर साबित हो रही है। तो इस मूवी को शुरू से ही, पहले दिन से ही ये मूवी हमेशा से कंट्रोवर्शियल रही है और तरह-तरह की टिप्पणी मूवी को लेकर के, इसके साथ ही साथ जो इसके डायरेक्टर हैं मूवी के Vivek Agnihotri, उन पर भी की जा रही है। तो कई मामले आपने देखे, कई ऐसी टिप्पणी देखी। इसके बाद अब ये जो नया मामला आया है उस पे Vivek Agnihotri पर FIR दर्ज की गई है मुंबई के वर्सोवा पुलिस स्टेशन में। तो हम आपको इस वीडियो में बताते हैं कि आखिर वो मामला क्या है और क्यों फिल्म के डायरेक्टर Vivek Agnihotri पर FIR किया गया, जिन्होंने कश्मीर में घटित सच्ची घटना पर मूवी बनाई। दरअसल भोपाल में आयोजित फिल्म महोत्सव में शुक्रवार को जाने से पहले अग्निहोत्री के एक इंटरव्यू का बयान ऑनलाइन चैनलों पर वायरल हो गया था। ये वीडियो करीब तीन हफ्ते पुरानी बताई जा रही है। Congress के दिग्गज नेता दिग्विजय सिंह ने एक ट्वीट करके Vivek Agnihotri को इस वीडियो पर आपत्ति जताई, जिसके बाद से ये वीडियो वायरल होने लगा और लोग इसे ट्रोल करने लगे। देश भर में इन दिनों फिल्म the Kashmir files और उसके डायरेक्टर Vivek Agnihotri चर्चाओं में हैं। फिल्म को लेकर काफी समय से सुर्खियां बटोरने वाले Vivek Agnihotri अब अपने एक बयान को लेकर विवादों में घिर चुके हैं। दरअसल विवेक ने हाल ही में भोपालियों को लेकर बयान दिया था, जिसके बाद उनकी इस टिप्पणी का कड़ा विवो-, विरोध लोगों द्वारा किया गया। ऐसे में अब इस मामले में डायरेक्टर की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही है, क्योंकि विवेक रंजन अग्निहोत्री के खिलाफ मुंबई के एक पुलिस स्टेशन में भोपालियों को लेकर दिए गए उनके बयान पर शिकायत दर्ज कराई गई है। आपको बता दें, डायरेक्टर Vivek Agnihotri की चर्चित फिल्म the Kashmir files के निर्देशक द्वारा कथित तौर पर की गई टिप्पणी भोपाली मने होमोसेक्सुअल के खिलाफ मुंबई में पुलिस से शिकायत की गई और उनके खिलाफ मानहानि और अन्य धाराओं के तहत FIR दर्ज करने का अनुरोध किया गया है। एक पुलिस अधिकारी ने शनिवार को बताया कि अग्निहोत्री के खिलाफ शिकायत वर्सोवा पुलिस थाने में पत्रकार सह सेलिब्रिटी जनसंपर्क प्रबंधक रोहित पांडे ने अपने वकील अली काशिफ खान देशमुख के जरिए दर्ज कराई है। आपको बता दें कि इस FIR की पुष्टि खुद एक पुलिस अधिकारी ने की है और पुलिस अधिकारी ने यह बताया कि लिखित शिकायत में The Kashmir Files के निर्देशक ने मीडिया को एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने जानबूझकर निर्दयतापूर्ण और दुर्भावनापूर्ण तरीके से भोपालियों को होमोसेक्सुअल कहकर अपने मूल निवास स्थान भोपाल का असम्मान और अपमान किया है। अधिकारी ने पुष्टि की कि इस संबंध में लिखित शिकायत मिली है। आपको बता दें कि Vivek Agnihotri के खिलाफ कौन-कौन से मुकदमे दर्ज हुए हैं। दरअसल पुलिस अधिकारी ने बताया कि शिकायत में Vivek Agnihotri के खिलाफ भारतीय दंड संहिता यानी कि आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए और बी, धारा दो सौ अंठानवे, धारा 500 और धारा 505 के मामले में शिकायत दर्ज किया गया है। आपको बताते हैं कि आखिर ये मामला क्या है जिसके वजह से FIR डायरेक्टर के ऊपर की गई है। दरअसल भोपाल में आयोजित फिल्म फेस्टिवल में शुक्रवार को जाने से पहले अग्निहोत्री के एक इंटरव्यू का विवादित बयान ऑनलाइन चैनलों पर वायरल हो गया था। ये वीडियो करीब तीन हफ्ते पुरानी बताई जा रही है। Congress के दिग्गज नेता दिग्विजय सिंह ने एक ट्वीट करके Vivek Agnihotri के इस वीडियो पर आपत्ति जताई। उन्होंने ट्वीट कर लिखा कि आपका निजी अनुभव हो सकता है, आम भोपाली का नहीं। मैं भी भोपाल और भोपालियों के संपर्क में करीब 77 सालों से हूं, लेकिन मेरा ऐसा अनुभव कभी नहीं रहा। आप नहीं भी रहे, संगत का असर तो होता ही है। दिग्विजय सिंह के बेटे जयवर्धन सिंह ने भी Vivek Agnihotri की आलोचना की और कहा कि उन्हें इस पर माफी मांगनी चाहिए, वरना FIR दर्ज कराई जाएगी। जिसके बाद यह मामला बढ़ता चला गया और आखिरकार उनके खिलाफ FIR दर्ज कर ली गई। इस मुद्दे पर Vivek Agnihotri को लगातार ट्रोल भी किया जा रहा है। आपने पिछले दिनों से लगातार देखा होगा कि फिल्म को लेकर के लोगों का मिला-जुला रुझान मिल रहा है, जहां एक वर्ग ऐसा है जो फिल्म को लेकर प्रमोट कर रहा है, हमेशा पॉजिटिव साइड बता रहा है इस फिल्म का, तो वहीं कुछ ऐसे भी लोग हैं जो इस फिल्म को नेगेटिव बता रहे हैं और ये कह रहे हैं कि ये जो कहानी है, कश्मीरी पंडितों को कहा, कहानी है, उसको तोड़ मरोड़ के पेश किया जा रहा है और ये कहानी झूठ भी हो सकती है। आपको बता दें कि जिस तरीके से Congress के, Congress के दिग्गज नेता दिग्विजय सिंह ने इस ट्वीट को लेकर के आपत्ति जताई, अग्निहोत्री का जो बयान है भोपाली मतलब होमोसेक्सुअल, उसको लेकर टिप्पणी की, तो आपको ये भी याद दिला दें कि जो दिग्विजय सिंह है वो भी कोई दूध के धुले नहीं है। दरअसल उन पर भी कई टिप्पणी को लेकर के उनके कई कंट्रोवर्शियल बयान रहे हैं जो हमेशा से ही चर्चा में रहे हैं।
आपको बता दें, Congress के दिग्गज नेता दिग्विजय सिंह ने जिस तरीके से Vivek Agnihotri को भोपाली मतलब होमोसेक्सुअल वाले बयान में उन्हें घेरा है, उन पर टिप्पणी की है, ट्वीट किया है और जिसकी वजह से उन पर FIR दर्ज हुआ है। तो आपको बता दें कि दिग्विजय सिंह जो हैं Congress के नेता, कहने को तो वरिष्ठ नेता है लेकिन वो भी दूध के धुले नहीं है। उन पर भी कई तरीके के कंट्रोवर्शियल बयान जो है वो उनके द्वारा दिए गए हैं जो हमेशा से ही चर्चाओं में रहे हैं। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में एक जनसभा को संबोधित करते वक्त उन्होंने इलाके की सांसद मीनाक्षी नटराजन को 100 टंच माल बता दिया था। इस दौरान दिग्विजय सिंह ने अपने आप को राजनीति का पुराना जौहरी बताते हुए कहा कि मुझे पता है कौन फर्जी है और कौन सही है। इस क्षेत्र की सांसद मीनाक्षी नटराजन 100 टंच माल है। इसके अलावा दिग्विजय सिंह पर एक और भी मामला है जो मध्य प्रदेश के उज्जैन से जुड़ा है। मध्य प्रदेश के उज्जैन में वर्ष 2011 में भारतीय जनता युवा मोर्चा के प्रदर्शनकारी कार्यकर्ताओं से भिड़ंत के मामले में इंदौर की विशेष अदालत ने Congress के राज्यसभा सांसद दिग्विजय सिंह समेत छह लोगों को एक एक साल के श्रमस कारावास की सजा सुनाई। अदालत ने सभी छह दोषियों पर पाँच पाँच हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया था, जिसके बाद कुछ ही समय बाद उन्हें जमानत भी मिल गई थी। तो जिस तरीके से देखा जा रहा है कि जो एक पक्ष यानी कि दिग्विजय सिंह कंट्रोवर्सी के मामले में टिप्पणी कर रहे हैं और कह रहे हैं कि उनका ये जो बयान है वो विवादित है, तो जो खुद विवादित बयान दे करके हमेशा घिरते हैं, वो जब किसी और पे ये बयानबाजी करते हैं कि उनकी बयानबाजी या उनकी टिप्पणी ऐसी है जो विवादित है और उन पर FIR दर्ज हो जाती है, तो खुद में ये सोचने वाली बात हो जाती है कि कंट्रोवर्शियल बयान देते देते जब वो खुद फंस रहे हैं तो वो दूसरों को कैसे बोल सकते हैं। और आपने देखा होगा कि the Kashmir files movie को लेकर के हमेशा से ही कंट्रोवर्सीज क्रिएट हुई है, तो वहीं कुछ लोगों ने इसकी तारीफ भी की है। कई तमाम राजनीतिक नेता हैं जिन्होंने इस फिल्म की तारीफ की, उसे टैक्स टैक्स फ्री किया। उसी के साथ ही साथ कई Bollywood के एक्टर भी हैं जिन्होंने मूवी को लेकर के तारीफ की और बिना किसी बड़े बजट के, बिना किसी बड़े स्टार कास्ट के और बिना किसी गानों के, बिना किसी एंटरटेनमेंट के ये मूवी ब्लॉकबस्टर साबित हो रही है और लगातार ये मूवी अब 300 के आंकड़े को छूने जा रही है। और उसी के साथ ही साथ अगर हम नज़र डालें box office पर तो इसने फिल्म गंगूबाई को भी मात दी, बच्चन पांडे को भी मात दी और साथ ही साथ अब इसका टक्कर जो है most awaited film S S Rajamouli की ट्रिपल आर से भी है। और देखना दिलचस्प होगा कि क्या The Kashmir Files movie triple R को टक्कर दे सकती है या उसकी बराबरी कर सकती है? आपकी जो भी राय हो इस खबर पे, जिस तरीके से कंट्रोवर्शियल बयान रहे हैं दिग्विजय सिंह के या फिर Vivek Agnihotri पर FIR दर्ज कराई गई है, उसके बारे में हमें ज़रूर बताएं हमारे कमेंट सेक्शन में। आगे और भी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।